दोस्तों, सबसे पहले हमारे चैनल ladies Specialist को सब्सक्राइब करें और साथ ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत Blouse Design का वीडियो लेकर आई हूँ। वीडियो पसंद आए तो जो लाइक और शेयर कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो यहाँ पर मुझे लंबाई बनानी है साढ़े बारह इंच। नॉर्मल जब हम बनाते हैं तो इसको लेते हैं साढ़े तेरह इंच, लेकिन यहाँ पर हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। उसके लिए मैंने लाइन खींच रखी है, पौन इंच या एक इंच के बराबर होना चाहिए एक्स्ट्रा। चेस्ट है मेरे पास आठ इंच यानी बत्तीस, ये डेढ़ इंच का मार्जिन है और उसके बाद फिटिंग की तरफ भी मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है। आर्म होल सात इंच लिया मैंने, जबकि लेना था साढ़े छः इंच, तो यहाँ पर भी हाफ इंच मैंने इसको बढ़ा लिया है। शोल्डर लिया मैंने सात इंच और गले की जो चौड़ाई है वो रख रही हूँ बोट नेक के अकॉर्डिंग पौने चार इंच चौड़ाई में और ढाई इंच ले रही हूँ इसकी लंबाई। बत्तीस चेस्ट के लिए है ये। और आर्म होल पर एक निशान लगाया मैंने ढाई इंच पर और इस साइड मैंने एक इंच पर निशान लगाया है। तो ये एक एक इंच की चौड़ाई रखनी है हमें यहाँ पर और इसको इस तरह से आर्म होल वाला जो निशान लगाया था वहाँ पर लाकर मिलाना है राउंड शेप में। उसके बाद नीचे से मैं इसे ले रही हूँ दो इंच और यहाँ पर ये चौड़ाई जो मैं ले रही हूँ वो है चार इंच। अब इस चार इंच की चौड़ाई में हमें एक हार्ट शेप ड्रॉ करना है। तो बस इतना ही आपको ध्यान में रखना है। साथ में यहाँ ऊपर एक ड्रॉप शेप मैंने ड्रॉ कर लिया है। तो मैं आपको बता रही थी कि बस इतना ही ध्यान में रखना है कि आपको लंबाई और चौड़ाई दोनों में एक एक इंच एक्स्ट्रा लेना है और आर्म होल में हाफ इंच। तो ये दो हिस्सों में हमारा ब्लाउज जो है वो कट हो जाएगा। अब इसे हम ब्लाउज वाले फैब्रिक पर रखकर कट कर लेंगे। तो सबसे पहले हम अस्तर के साथ में इस ब्लाउज पीस को अटैच कर लेते हैं। सिंपल ही अटैच करना है हमें। तो ये साइड वाले जो हिस्से हैं उसे भी हमें अटैच कर लेना है। तो ये मैंने अटैच कर लिया है। अब सबसे पहले हम लगाएंगे दोनों साइड में पाइपिंग। तो जैसा आपको पता ही है, पाइपिंग को हमें खींचते हुए लगाना है और रे पट्टी जो है वो बहुत ज़्यादा चौड़ाई में नहीं रखनी है।
तो ये एक साइड मैंने लगा ली है। इसी तरह से हमें दूसरी साइड भी पाइपिंग लगानी है और उसके बाद हमें नेक पर भी पाइपिंग लगानी है। तो ये नेक पर भी हमारी पाइपिंग हो गई है। अब ये जो हार्ट शेप हमने कट किया था वहाँ पर भी हमें दोनों साइड में पाइपिंग लगानी है और उसके बाद हम करेंगे इसको अटैच। तो अटैच हमें इस तरह से करना है, देखिए दोनों तरफ से हमें मिलाना है और इसमें जो है ये पट्टी जो है वो एक्स्ट्रा जो हमने लिया था पौन इंच लगभग, तो वो जो है नीचे से निकल आएगी। यानी कि अटैच करते वक्त हमें लंबाई और चौड़ाई दोनों को नाप लेना है। तो ये पट्टी हम कट कर लेंगे, उसके साथ में ये हो जाएगी हमारी बैक डाट और नीचे पाइपिंग। और ये जो है ऊपर, तो यहाँ से हमें अटैच करना है और साथ में हम लगा लेंगे एक बटन। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो जरूर लाइक और शेयर कर दीजिए। और आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for.